Welcome back to our YouTube channel Biology With Medico. So आज के वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे glycolysis. सो glycolysis क्या है वो हम लोग इस वीडियो में, पूरे वीडियो में पढ़ेंगे। सो शुरू करते हैं जल्दी से। glycolysis देखो, ये साइकिल जो है उसका मेन रीजन क्या है, ग्लूकोज का स्प्लिट करने का। और एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल से क्या बनाना है, दो पायरुविक एसिड के मॉलिक्यूल्स बनाने गए। सो पूरे साइकिल में क्या बनेगा, एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल से पूरा पायरुविक एसिड, मतलब दो मॉलिक्यूल्स ऑफ पायरुविक एसिड बनेंगे। और ये जो साइकिल है गाइस, ये ग्लाइको का मतलब होता है, ग्लाइकोस का मतलब होता है शुगर और लाइसिस का मतलब होता है स्प्लिटिंग। सो glycolysis का मेन मीनिंग क्या हो गया, ग्लूकोज स्प्लिटिंग एंजाइम। सो इसका मेन मीनिंग क्या हो गया, ग्लूकोज स्प्लिटिंग एंजाइम। और ये साइकिल 1940 में इंट्रोड्यूस हुआ था हम लोग के साथ, और ये इंट्रोड्यूस किया था Gustav Embden, Otto, Otto Meyerhof and J Parnas. और ये सा-, ये जो तीनों साइंटिस्ट है, इन तीनों के इनिशियल्स लेके इस साइकिल को दूसरा नाम दिया गया था गाइस, और ये दूसरा नाम है EMP pathway. सो glycolysis का ही दूसरा नाम है EMP pathway. सो ये जो साइकिल है गाइस, ये एनारोबिक रेस्पिरेशन में, एनारोबिक ऑर्गेनिजम्स में होती है, और ये है प्रोसेस ऑफ रेस्पिरेशन। रेस्पिरेशन की एक प्रोसेस है गाइस ये। सो ये जो एनारोबिक ऑर्गेनिजम्स है उसमें ये प्रोसेस होता है रेस्पिरेशन का। और ये कहाँ ऑकर होता है, तो ये होता है cytoplasm of the living cells. तो ये ऑकर होता है cytoplasm of the living cells में ये साइकिल होता है गाइस। और ये साइकिल क्या होता है, ग्लूकोज का partial oxidation, partial oxidation reaction होता है ग्लूकोज का। और वो कितने स्टेप्स में होता है, 10 स्टेप्स में होता है। और जैसे मैंने पहले बताया गाइस आपको, सो पहले क्या बताया था मैंने कि क्या बताया था, oxidation of glucose for the formation of pyruvic acid. So oxidation of glucose for the formation of pyruvic acid cycle का नाम है glycolysis. सो ये ग्लूकोज जो है गाइस वो 6 कार्बन का मॉलिक्यूल होता है, और उसका ऑक्सीडेशन होके दो मॉलिक्यूल ऑफ पायरुविक एसिड बनते हैं। वो कितने मॉलिक्यूल्स, कितने कार्बन के होते हैं, 3 कार्बन के होते हैं गाइस। सो ये जो साइकिल है गाइस वो 5 स्टेप्स में डिवाइडेड है। पहले 5 स्टेप्स को हम लोग बोलेंगे पे ऑफ फेज, जिसमें एटीपी से लेके एडीपी बनेगा। और दूसरे जो लास्ट के 5 स्टेप्स है उसको हम लोग बोलेंगे पे बैक फेज, जिसमें फिर से ये जो एडीपी है वो फिर से एटीपी में कन्वर्ट हो जाएगा गाइस। तो कितने स्टेप्स में हो गया, टोटल 10 स्टेप्स आ गए, जिसमें पहले 5 है पे ऑफ फेज और अगले 5 है पे बैक फेज। सो आपको ये याद रखना है कि पहली बात तो ये साइकिल इंट्रोड्यूस किसने की थी, so cycle was introduced by Embden, Meyerhof and Parnas. Embden, Meyerhof और पार्नस ने इनको क्या नाम दिया, EMP pathway नाम दे दिया। सो आइए आगे बढ़ते हैं हम लोग, और आगे हम लोग देखेंगे glycolysis के 10 स्टेप्स देखते हैं। चलो आइए जल्दी से शुरू कर देते हैं वो 10 स्टेप्स भी। सो ये glycolysis का दूसरा नाम क्या था, EMP pathway, और इसमें क्या बनता है, ग्लूकोज से लेके पायरुविक एसिड तक जाता है ये step, pyruvic acid. So glucose जो है गाइस वो 6 कार्बन का मॉलिक्यूल है, glucose is the 6 carbon molecule.
Which is converted to glucose six phosphate. Glucose six phosphate में कन्वर्ट होगा ये। और इसमें कौन सा एंजाइम इन्वॉल्व है? हेक्सोकाइनेज हेक्सोकाइनेज एंजाइम्स की वजह से ये ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में कन्वर्ट होगा। और इसमें एक स्टेप है, उसमें ATP is converted to ADP. First वाले स्टेप में क्या होगा? ATP is converted to ADP. So आगे देखते हैं ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट का आइसोमराइजेशन होगा गाइस, और आइसोमराइजेशन की वजह से वो बनेगा glucose six phosphate, fructose six phosphate. So ये glucose six phosphate will be converted into fructose six phosphate. Glucose six phosphate will be converted into fructose six phosphate. So आगे बढ़ते हैं, फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट जो है उसका फिर से आइसोमराइज होगा, वो फिर से आइसोमराइज होगा और फिर वो कन्वर्ट होगा फ्रुक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट। मतलब अभी दो, दो कार्बन के फॉस्फेट ग्रुप अटैच्ड है, पहला है फर्स्ट कार्बन और दूसरा है सिक्स्थ कार्बन। मतलब फर्स्ट और सिक्स्थ कार्बन में फ्रुक्टोज फ्रुक्टोज ग्रुप जो है वो अटैच्ड है इसमें। सो इसको हम लोग बोलेंगे फ्रुक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट। और ये जो है ये पूरे ऊपर के glucose, glucose six phosphate, fructose six phosphate और फ्रुक्टोज वन सिक्स बाईफॉस्फेट, मतलब बिस फॉस्फेट जो बोलेंगे या बाईफॉस्फेट जो भी बोलते हो, वो होंगे सिक्स कार्बन मॉलिक्यूल्स। तो ये होंगे सिक्स कार्बन मॉलिक्यूल्स। और आगे ये मॉलिक्यूल्स दो पार्ट में ब्रेक हो जाएँगे और ये दो पार्ट होंगे पीजीएएल, क्या आएगा इसका? ट्रायोस फॉस्फेट ग्लिसरल एल्डिहाइड या फिर ट्रायोस फॉस्फेट ग्लिसरल एल्डिहाइड या फिर आएगा ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट, ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट। और ये कितने कार्बन का होगा? ये होगा थ्री कार्बन का गाइस, ये होगा थ्री कार्बन का। और ये कन्वर्ट होगा, और ये दूसरा इसका डिवीजन होगा triose phosphate dioxy dicarboxy acetone phosphate, dihydroxy acetone phosphate, और उसका नाम है डीएचएपी। सो ये जो फ्रुक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट है गाइस, वो कन्वर्ट हुआ पीजीएएल और डीएचएपी, मतलब ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट और डाइहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट। और ये जो दो मॉलिक्यूल्स है गाइस वो होंगे तीन कार्बन्स के, वो दोनों होंगे तीन कार्बन्स के गाइस। सो आपको याद रखना है fructose one six bis phosphate is converted to triose phosphate and triose dioxy dihydroxy acetone phosphate, मतलब ये दो मॉलिक्यूल्स में कन्वर्ट हो गए। और फिर ये जो आगे दिया हुआ है पीजीएएल, क्या नाम है उसका? ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट, वो ऑक्सीडाइज होगा और उस स्टेप पे एनएडी, एनएडी जो मॉलिक्यूल है वो कन्वर्ट होगा एनएडीएच प्लस एच प्लस आयन में कन्वर्ट हो जाएगा। मतलब इधर दो एच प्लस आयन ऐड हो जाएँगे क्योंकि इसका ऑक्सीडेशन हो रहा है गाइस। और ऑक्सीडेशन होने के बाद ये जो ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट था वो कन्वर्ट हो जाएगा वन थ्री बाईफॉस्फोग्लिसरिक एसिड। सो ये ग्लिसरल्डिहाइड था, एल्डिहाइड था, वो कन्वर्ट होगा एसिड में और इधर आ जाएगा one three biphosphoglyceric acid, one three biphosphoglyceric acid. और इसका शॉर्ट फॉर्म जो है वो है One three D di PGA. PGA मतलब क्या होता है? फॉस्फोग्लिसरिक एसिड। और ये आगे कन्वर्ट होगा, ये phosphoglyceric acid will be further converted to triose phosphate. Two triose phosphate मतलब थ्री फॉस्फोग्लिसरिक एसिड। इसमें कितने फॉस्फोग्लिसरिक एसिड होंगे? कार्बन नंबर थ्री पे होगा और ये होंगे टू पीजीए, मतलब दो फॉस्फोग्लिसरिक एसिड। और ये जो स्टेप का कन्वर्जन है इसमें ADP will be converted to ATP, ADP will be converted to ATP. So आगे ये जो टू पीजीए है गाइस, वो two PGA will be converted to two phosphoglycerate, two phosphoglycerate. ये एसिड से कन्वर्ट होगा ग्लिसरेट में, तो फॉस्फोग्लिसरेट में कन्वर्ट हो गया और इसको हम लोग बोलेंगे पीजीए, फॉस्फोग्लिसरेट, फॉस्फोग्लिसरेट बोलेंगे गाइस पीजीए। और फिर ये जो फॉस्फोग्लिसरेट है उसमें से वाटर रिलीज हो जाएगा गाइस, और वाटर रिलीज होने के साथ इसमें क्या बनेगा? Phosphoenol pyruvate. So phosphoenol pyruvate, so इसको हम लोग बोलेंगे फॉस्फोइनॉल पायरुवेट, पेपा, पेपा नाम है इसका। सो आपको सबको शॉर्ट फॉर्म दे रहा हूं मैं। सो पहले का क्या था? वन थ्री डाई पीजीए, फिर बाद में वो कन्वर्ट हुआ टू पीजीए में, बाद में वो पीजीए में कन्वर्ट हुआ, बाद में वो पेपा में कन्वर्ट हुआ, और अभी ये जो पेपा है guys that is the last step, and इसमें भी ADP is converted to ATP. और ये जो फेज है इसमें हम लोग को मिलेंगे दो पायरुविक एसिड। सो ये जो पायरुविक एसिड है गाइस वो थ्री कार्बन्स के और वो हम लोग को मिल गए अभी। सो ये जो glycolysis था वो पूरे टेन स्टेप्स में था। पहले जो पांच स्टेप्स थे गाइस, ये देखो पहले पांच स्टेप्स थे उसको हम लोग बोलते हैं पे ऑफ फेज, और इसका रीजन मैंने पिछली बार बताया, मतलब अभी पीछे बताया था। सो ये क्यों था? बिकॉज इसमें ATP is converted to ADP. और दूसरा जो होता है वो है पेबैक फेज, और ये इसलिए होता है because ADP is converted to ATP.